वो कहते हैं ना कि सच छुपाए नहीं छुपता है, झूठ चाहे कितना भी बढ़ा चढ़ाकर बोला गया हो, लेकिन किसी ना किसी तरह से सच सामने आ ही जाता है। ऐसा ही मामला राजस्थान के नागौर जिले में सामने आया है। अब यहाँ की एक युवती ने बिना परीक्षा पास किए दो साल तक ट्रेनिंग ले ली और इसके बाद पुलिस अधिकारी बनके लोगों पर अपनी धौंस जमाने लगी। वो इतने शातिराना तरीके से फर्जी थानेदार बनकर सामने आई कि असली पुलिस वाले भी उसे पहचान नहीं पाए। सब सलाम ठोकने पे लग गए कि अरे वाह, मैडम आ गई, मैडम आ गई। अब यहाँ तक कि फर्जी Sub Inspector युवती एडीजी के साथ टेनिस खेलती थी और इतना ही नहीं, वो पूर्व डीजीपी के बेटी की शादी में भी शरीक हुई। वहीं युवती असली पुलिस अधिकारियों को भी हड़काने लगी। लेकिन वो कहते हैं ना कि झूठ के दम पर पहना हुआ मुखौटा एक न एक दिन हट ही जाता है। एक दिन छोटी सी गलती भारी पड़ गई और हो गया इन मैडम का भांडा फोड़। तो आखिरकार क्या है इस फर्जी महिला पुलिस अधिकारी की कहानी, जो कि बड़ी मजेदार है। आइए जरा जानते हैं डिटेल में। अब देखिए, ये कहानी राजस्थान के नागौर जिले के निम्बा के बांस में रहने वाली mona bugalia की है, जो कि Sub Inspector भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रही थी। उसके पिता खेती करते थे और बाद में ट्रक ड्राइवर बन गए। अब mona bugalia Sub Inspector भर्ती परीक्षा की तैयारी तो कर ही रही थी, लेकिन उनका चयन नहीं हुआ। मोना ने असली परीक्षा की तैयारी करने के बजाय ऐसा आइडिया लगाया कि पुलिस वाले भी दंग रह गए। इनका जुगाड़ देखकर तो बड़े बड़े हैरान रह गए। तीन साल पहले साल 2021 में जब परिणाम आया तो मोना ने खुद के Sub Inspector में चयनित होने की झूठी खबर अपने गांव में फैला दी। अब इधर रिश्तेदारों और गांवों के लोगों में मोना के पुलिस में सिलेक्शन पर बधाइयां पे बधाइयां आने लग गईं। इसके बाद मोना हर किसी को अपने संघर्ष की कहानी बताने लगी कि कैसे परिवार की आर्थिक हालात कमजोर होने के बावजूद भी उन्होंने कड़ा संघर्ष किया और तब जाकर ये मुकाम मिला है जो हर किसी को नहीं मिलता। तो कुल मिलाकर mona bugalia का रौला ऐसा था, उन्होंने ऐसा माहौल खींच लिया कि बड़े से बड़ा पुलिस अधिकारी भी गच्चा खा जाए। लेकिन जब उसकी असलियत से पर्दा हटा तो पता चला कि ओ तेरी, ये तो कोई पुलिस अफसर नहीं बल्कि एक नंबर की जालसाज औरत है, जिसने राजस्थान पुलिस एकेडमी की कमियों का फायदा उठाते हुए दो साल तक फर्जी तरीके से पुलिस Sub Inspector की ट्रेनिंग की थी। उसने पुलिस वाली होने का ऐसा धमाल मचाया कि जब पोल खुली तो उसको जानने वाले लोग उसका सच जानकर हैरान रह गए। उधर राजस्थान पुलिस एकेडमी में असली चयनित Sub Inspector के बैच 48 की ट्रेनिंग 9 जुलाई 2021 से 4 सितंबर 2022 तक हुई। फिर 5 सितंबर 2022 से 10 सितंबर 2023 तक फील्ड ट्रेनिंग हुई। मोना ने राजस्थान पुलिस एकेडमी की खामियों का फायदा उठाकर यहाँ एंट्री कर ली। अब पूरे दो साल तक वो वहां पे Sub Inspector की ट्रेनिंग करती रही। अब मोना मैडम का कमाल तो देखिए, वो एक साथ दो बैचों में ट्रेनिंग करती रही, लेकिन अकेडमी के अधिकारियों को इसकी भनक तक नहीं लगी, क्योंकि वो बेहद ही चालाकी से अपनी योजनाओं को अंजाम दे रही थी। उससे जब रेगुलर बैच में पूछा जाता तो वो बताती कि वो स्पोर्ट्स कोटे से है, और जब स्पोर्ट्स कोटे की ट्रेनिंग में सवाल किए जाते तो वो कहती कि अरे मैं तो रेगुलर बैच की हूँ। अटेंडेंस के दौरान पकड़े जाने से बचने के लिए कभी इंडोर क्लास तो कभी एक्टिविटीज अटेंड नहीं करती, क्योंकि उसे पता था कि यदि क्लास में जाएगी तो उसकी पोल खुल जाएगी। और इसी तरह से जो भी ट्रेनिंग के लिए अकेडमी में आते हैं, उन्हें वहीं हॉस्टल में रहना पड़ता है। लेकिन चूंकि मोना का नाम चुने गए कैंडिडेट्स में तो था ही नहीं, तो वो हॉस्टल में भी नहीं रह सकती थी। ऐसे में वो रोजाना ट्रेनिंग अकेडमी में आती और बाहर चली जाती। वहां से आने जाने के लिए भी उसने अनोखा तरीका ढूंढ निकाला था। वो ट्रेनिंग अकेडमी के मेन गेट से नहीं आती जाती थी, क्योंकि वहां I card की चेकिंग होती थी, बल्कि इसके बदले वो उस गेट से अकेडमी में आती जहां से पुलिस अफसरों के परिजन आते जाते थे। अब अकेडमी में आने के बाद वो ज्यादातर वक्त canteen, swimming pool, family quarters में गुजारती थी। अकेडमी की कैंटीन में वो बाकायदा वर्दी पहनकर जाती थी और नए नए Sub Inspector से दोस्ती करती। अकेडमी का नियम यह है कि यहाँ चुने गए कैंडिडेट्स को अपनी वर्दी का खर्च खुद ही वहन करना पड़ता है। मोना ने अपने लिए दो यूनिफॉर्म बनवाई थी। अब पकड़े जाने के डर से मोना ने कभी भी Sub Inspector को मिलने वाली पगार भी लेने की कोशिश नहीं की और इस तरह से मोना का गोरख धंधा लगातार चलता रहा। mona bugalia वर्दी का धौंस जमाती थी और वो लोगों को बताती थी कि कैसे उनका जीवन संघर्षों से भरा रहा है और बड़ी मेहनत करके वो यहाँ तक पहुंची है। मोना जहाँ भी जाती वहाँ थानेदार की वर्दी पहनकर जाती थी। इतना ही नहीं, वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर भी वर्दी पहने फोटो और वीडियोस अपलोड किया करती थी। इससे प्रभावित होकर कई कोचिंग सेंटर संचालक मोना को स्टूडेंट्स को मोटिवेशन देने के लिए यानी कि स्पीच देने के लिए बुलाने लगे। अब कोचिंग सेंटर में मोना स्टूडेंट्स को बताती कि कैसे गरीब परिवार की बेटी कामयाब बनी। मोना की ऐसी संघर्ष की कहानी सुनकर स्टूडेंट्स प्रभावित हो जाते और तालियां बजाकर उनका स्वागत किया करते थे। mona bugalia ने माहौल तो ऐसा खींचा कि सब कुछ मस्त चल रहा था, लेकिन एक जगह वो कर बैठती हैं गलती। दरअसल आरपीए में ट्रेनिंग कर रहे बैच 48 के Sub Inspector ने व्हाट्सएप पर गपशप नाम से एक ग्रुप बना रखा था। इस ग्रुप में किसी टॉपिक पर Sub Inspector के बीच में डिस्कशन चल रहा था और इसी दौरान मोना की एक दूसरे Sub Inspector से बहस हो जाती है। मोना ने Sub Inspector और उसके साथियों को बहस के बाद व्हाट्सएप पर ही धमकी दे डाली कि उन्हें वो आरपीए ट्रेनिंग सेंटर से बाहर निकलवा देंगी। बस यहीं से उनकी पोल खुलनी शुरू हो गई। Sub Inspector ने उनके बारे में पता लगाना शुरू कर दिया। मोना का नाम ना तो रेगुलर कोटे में था और ना ही स्पोर्ट्स कोटे में मिला। इसके बाद से उसने पुलिस अकेडमी के अधिकारियों से मोना की शिकायत की। अधिकारियों को जब एहसास हुआ कि मोना तो भैया फर्जी वाड़े वाली स्टूडेंट है, तो उन्होंने आखिरकार मोना के खिलाफ शास्त्री नगर थाने में रिपोर्ट लिखवा दी। इसके खिलाफ आईपीसी की धारा 419, चार सौ अड़सठ, चार सौ उनहत्तर और छाछठ डीआईटी एक्ट और राजस्थान पुलिस एक्ट की धारा 61 के तहत केस दर्ज किया गया। लेकिन हाँ, मोना मैडम तो अभी फरार हैं। वैसे दोस्तों, फर्जी पुलिस अधिकारी mona bugalia के बारे में आपकी क्या राय है, नीचे हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और साथ ही इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।